नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शेरिन। राजस्थान में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले राजस्थान के सागवाड़ा में गरजे हैं देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi और इसी दौरान प्रधानमंत्री Narendra Modi ने राजस्थान की गहलोत सरकार को लेकर कर दी है बड़ी भविष्यवाणी। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कहा है कि अब राजस्थान में कभी नहीं आएगी गहलोत सरकार, यानी कि वापसी नहीं करेगी Congress. और प्रधानमंत्री Narendra Modi ने आज सागवाड़ा में भाजपा प्रत्याशी के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया और प्रधानमंत्री Narendra Modi जो हैं वो वायुसेना के विमान से उदयपुर पहुंचे थे। इसके बाद वे यहां से Modi हेलीकॉप्टर से सागवाड़ा पहुंचे और यहीं पहुंचकर प्रधानमंत्री Narendra Modi Congress के ऊपर बरसे हैं और उन्होंने कहा कि मैं भविष्यवाणी कर रहा हूं और उन्होंने कहा है कि ये मावजी की महाराज की धरती, ये यहां से ये बात बोल रहा हूं कि भविष्यवाणी कर रहा हूं कि इस बार ही नहीं राजस्थान में कभी भी अब ashok gehlot की सरकार जो है वो नहीं बनेगी और ना ही तो कभी वापसी करेगी।
उनके आशीर्वाद लेते हुए आज एक भविष्यवाणी करने की हिम्मत कर रहा हूं। करो, मेरी ये भविष्यवाणी है, ये मेरी नहीं है, इस पवित्र धरती की ताकत है कि मैं मेरे मन में ये विचार आया है और इसलिए बोलने की हिम्मत कर रहा हूं और मावजी महाराज की क्षमा मांग करके बोलने की हिम्मत कर रहा हूं। पूरे राजस्थान के लोग लिख करके रखे, इस बार तो नहीं, अब राजस्थान में कभी भी ashok gehlot की सरकार नहीं बनेगी, कभी भी नहीं। ये मावजी महाराज की धरती पर से बोले गए शब्द है और ये मावजी महाराज की धरती से बोला गया शब्द कभी गलत नहीं हो सकता है। Congress के लोग जहां भी वोट मांगने जा रहे हैं वहां उनको एक ही जवाब मिल रहा है, एक ही जवाब मिल रहा है।
जहां एक तरफ सरकार को लेकर ये बड़ी भविष्यवाणी जो है वो प्रधानमंत्री Narendra Modi की तरफ से की गई है, तो वहीं दूसरी तरफ जो है जो Congress के समर्थक हैं और जो sachin pilot के समर्थक हैं उनमें भी कहीं ना कहीं जो है वो निराशा देखी जा रही है। जिस तरीके से Congress अब दरकिनार करती हुई नजर आ रही है sachin pilot को, जिसके बाद एक नारा जो है वो भी राजस्थान में काफी ज्यादा इन विधानसभा चुनाव के दौरान देखा जा रहा है। खैर उस पर भी बात करेंगे, पर आपके लिए बता दें कि प्रधानमंत्री Narendra Modi आज Congress पर जमकर बरसे और उन्होंने कहा है कि ashok gehlot की सरकार ने युवाओं के सपने को तोड़ने का प्रयास किया है और इस बार Congress को भ्रष्टाचार मुक्त, महिलाओं के साथ जो रेप की घटनाएं सामने आई, महिलाओं के साथ जो दुराचार हुआ है, ये तमाम चीजें हमें खत्म करनी है और यहां से Congress की सत्ता को हटाना है और भारतीय जनता पार्टी को जो है वो सत्ता में लाना है। ये तमाम बातें जो हैं वो प्रधानमंत्री Narendra Modi के द्वारा की गई और राजस्थान में अब कभी भी सरकार जो है वो Congress की नहीं बनेगी। Congress सरकार के राज्य में युवाओं के सपने टूटे हैं। ashok gehlot ने युवाओं के सपनों को तोड़ने का काम किया है। Congress सरकार ने हर भर्ती में घोटाला किया है। जैसे आपके बच्चों के सपने तोड़े वैसे ही आप Congress के सपने तोड़ दो, ये बात प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कही है। और इसी के साथ उन्होंने कहा काले कारनामे की लाल डायरी निकल रही है, राजस्थान में Congress का सुपड़ा साफ करो। Congress ने प्रदेश की जनता के लिए कुछ भी काम नहीं किया है। ना Congress को विधानसभा में जो है अब चुनाव पड़ना क्यों भारी पड़ रहा है। देखिए एक तरफ जो है वो प्रधानमंत्री से लेकर उत्तर प्रदेश के सीएम yogi adityanath जो हैं वो इस बार राजस्थान से लेकर जो देश में पांच राज्यों के चुनाव हैं, यानी कि दो के तो जो वोटिंग है वो संपन्न हो चुकी है, जिसमें से छत्तीसगढ़ और एक मध्य प्रदेश है। पर इसी के साथ अगर हम बात करें तेलंगाना से लेकर राजस्थान और मिजोरम की, यहां पर भारतीय जनता पार्टी के जो दिग्गज नेता हैं वो रणभूमि पर उतरे हुए हैं, जिनकी जनसभाओं को लेकर, रैलियों को लेकर पहले ही Congress जो है वो सवाल उठा रही है। लगातार ये कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi को काम नहीं है या फिर सीएम yogi adityanath क्यों आखिरकार बार-बार पर राजस्थान आ रहे हैं। इन्हीं रैलियों से जो है वो Congress को समस्या हो रही है, यानी कि ये चीज दिखाई दे रही है कि एक तरफ प्रधानमंत्री मंत्री का गरजना Congress के ऊपर इस बार भारी पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। जिस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भविष्यवाणी करते हुए ये बात तय कर दी है और कह दिया है कि इस बार ही नहीं बल्कि आने वाले सालों में भी Congress जो है वो राजस्थान में रिपीट नहीं करेगी, Congress या ashok gehlot की सरकार जो है वो नहीं बनेगी। एक तरफ प्रधानमंत्री Narendra Modi ने ashok gehlot की सरकार कहकर जो है ये बात कही है, वहीं दूसरी तरफ ashok gehlot को लेकर जो है वो नाराज नजर आ रही है राजस्थान की जनता। और इसके पीछे का कारण है, आपके लिए बता दें, राजस्थान के पूर्व डिप्टी सीएम sachin pilot. जी हां, अभी कुछ दिन पहले Congress की तरफ से मैनिफेस्टो जारी किया गया था और इसी मैनिफेस्टो के जारी करने के दौरान तमाम नेताओं को आगे बिठाया गया, सामने बिठाया गया, केंद्र में बिठाया गया और वहीं sachin pilot को कर दिया गया था दरकिनार। जिसके बाद आज राजस्थान की जनता जो है वो Congress से काफी ज्यादा नाराज नजर आ रही है और उसमें सबसे ज्यादा नाराज जो गुट है वो है sachin pilot का गुट, जो कि sachin pilot को काफी ज्यादा मानता है, क्योंकि sachin pilot की अगर लोकप्रियता हम राजस्थान में देखें तो वो काफी ज्यादा जो है वो sachin pilot की लोकप्रियता है। और अगर sachin pilot को ही Congress दरकिनार कर रही है, क्योंकि पहले भी 2018 में इन्हीं वादों पर चुनाव लड़ा गया था कि sachin pilot को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा, पर जैसे ही Congress सत्ता में आई, Congress को जनता ने वोट दिया, sachin pilot के नाम पर जो वोट मिले थे, जिसके बाद Congress ने मुख्यमंत्री ashok gehlot को वापस बनाया, जिसके बाद जो है वो ashok gehlot और sachin pilot का गुट जो है वो बढ़ता हुआ नजर आया था, क्योंकि जनता चाहती है sachin pilot को मौका Congress को देना चाहिए। और इसी बात से नाराज जो है जनता है वो आज राजस्थान में एक नारा काफी ज्यादा चल रहा है। और आपके लिए बता दें कि ये नाराजगी को लेकर जिस तरीके से ये नारे चल रहे हैं कि राहुल तेरी खैर नहीं, ashok gehlot तेरी खैर नहीं, जिस तरीके से ये नारा चल रहा है, ये ऐसा लग रहा है कि आने वाले विधानसभा चुनाव में Congress को ले डूबेगा। ये तमाम चीजें जिस तरीके से परिवारवाद से लेकर और कुछ ही नेताओं को आगे बढ़ाने का काम जो Congress करती है, क्योंकि देखिए एक तरफ Congress ये कहती है कि Rahul Gandhi युवा नेता है तो उन्हें प्रधानमंत्री बनाओ, क्योंकि Modi जी तो बूढ़े हो चुके हैं, Modi जी की एज नहीं है। इस तरीके से बात करने वाली Congress जो है, जब इनकी बात आती है, चाहे फिर वो राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो, यहाँ युवा नेता को ही दरकिनार कर कर उन नेताओं को आगे कर दिया जाता है, जो कि Congress की चाटुकारिता कहे या फिर Congress के सबसे ज्यादा करीबी नेता हैं, उन लोगों को मुख्यमंत्री बना दिया जाता है। और यही एक बड़ा कारण है जिसकी वजह से Congress के कई बड़े नेताओं ने जो है वो Congress को छोड़कर अन्य पार्टियों का दामन थामा है, जिसमें से एक ज्योतिरादित्य सिंधिया भी है, जिन्होंने 2020 में Congress का साथ छोड़कर भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया था। और अब इसी तरीके की तस्वीर जो है वो राजस्थान में नजर आ रही है। और कुछ पत्रकार जो कि इन चुनावों को कवर कर रहे हैं वो तक इस बात को कह रहे हैं कि जब sachin pilot की रैली में जाते हैं, उनकी जनसभा में जाते हैं, तब ही लगता है कि राजस्थान में Congress जो है वो चुनाव लड़ रही है, वरना तो पता ही नहीं चलता कि Congress भी रणभूमि में है और Congress भी चुनावों की तैयारी कर रही है। तो ये है जनता का क्रेज जो कि sachin pilot को लेकर है, जो कि बाहर से आए हुए पत्रकार या जो लोग हैं जो इन चुनावों में जा रहे हैं या फिर टीवी और मीडिया के माध्यम से देख रहे हैं, वो भी इस बात को सोशल मीडिया के माध्यम से कह रहे हैं कि sachin pilot जिस तरीके से काम करते हैं और बोलने का अंदाज है, उन्हें अगर Congress दरकिनार करती है तो इसका बड़ा खामियाजा जो है वो Congress के लिए इस विधानसभा चुनाव में देखना पड़ेगा। खैर, इस पूरे मामले पर आप लोगों की जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।